नमस्कार, बिहार पे चर्चा अभिषेक तिवारी जी के साथ। अभिषेक जी, ये तो तेईस जून को जो विपक्ष वालों की बैठक हुई यहाँ पे, उसके बाद से बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है बिहार में। आखिर क्या हुआ है उस बैठक में ऐसा कि रिमझिम बारिश, क्या मतलब वहां पे इतने पापी इकट्ठे हो गए थे कि इंद्रदेव जो है वो धुलाई में लग गए हैं सब जगह। क्या इसके पीछे चल रहा है, क्या हुआ उसके बाद?
देखिए, उसके बाद तो बहुत कुछ हुआ। कल अमित शाह जी की रैली हुई, उस आ, उस आ, अमित शाह जी की रैली हुई, उसके पहले छापे पड़े, आपको भी पता है बेगूसराय में किस प्रकार से तीन दिन तक लगातार जो कारू हैं।
हाँ हाँ, उस पर भी बात करेंगे। हम्म।
इसके बाद जो है आज नीतीश कुमार ने अपने विधायकों की बैठक बुलवा ली है और कल बिहार बंद का आह्वान बिहार के युवा मेधावी छात्रों के द्वारा बुलाया गया। अब बिहार के विद्यार्थियों के साथ मेरे खड़े होने के सर कई कारण हैं। देखिए, ये पहले तीन साल पहले सर बिहार,
पहले हमारे दर्शकों को थोड़ा बताइए कि बिहार बंद क्यों है, कैसा आह्वान है और क्या।
मैं मैं वही बता रहा हूं, मैं वही बता रहा हूं।
हम्म।
तीन साल पहले सर बिहार टेट के थ्रू कहा गया था कि नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ के लिए जो शिक्षकों की बहाली होगी वो बिहार टेट के थ्रू होगी, ठीक है। तो बिहार टेट आज से तीन साल पहले एग्जामिनेशन हुए, उस वक्त BJP के साथ संयुक्त गठबंधन था, लड़के पास आउट कर गए, बहाली का इंतजार करते रहे, प्रोटेस्ट करते रहे, डंडे खाते रहे। फिर उसके बाद राजद के साथ सरकारी, उन्होंने कहा कि देखिए क्वालिटी शिक्षक नहीं मिल रहे हैं तो हम बीपीएससी के थ्रू एग्जाम कंडक्ट करेंगे। वो लोग जो सीटेट और बिहार टेट पास कर चुके हैं उनके लिए अलग अलग नियम है। तो सीटेट वाले वन टू एट क्लास के लिए जो है वो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और बिहार टेट वाले उसके ऊपर के लिए। अब कहानी में ट्विस्ट क्या है, पहले पूरा मैटर समझते हैं। आज से तीन महीने पहले बिहार के शिक्षा मंत्री पता नहीं किस यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं क्या है, इन्होंने कहा कि बीपीएससी के थ्रू करेंगे, हमें क्वालिटी शिक्षक चाहिए, नहीं मिल रहा है। तो जो पिछले तीन चार साल से सीटेट वाले या फिर बिहार टेट वाले इंतजार कर रहे थे, क्योंकि वही बहाली का प्रोसेस था, मन मार के उन्होंने कहा कोई बात नहीं, आप बीसीसी बीपीएससी के थ्रू कंडक्ट करना चाहते हैं, हम बीपीएससी के थ्रू। अब देखिए करिश्मा क्या हुआ सर, फॉर्म निकल गया, लोगों ने फॉर्म भरना शुरू किया। आज से चार दिन पहले अचानक इनको याद आया कि यार डोमिसाइल नीति ठीक नहीं है, आ, हमारे नीतीश जी को पीएम बनना है तो पूरे स्टेट के सभी स्टेट के लोगों को Bihar में शिक्षक का फॉर्म भरना भरने देना चाहिए।
अच्छा।
वेरी गुड, ठीक है। लेकिन लॉ अभी भी वही है सर, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ। मैं अभी शिक्षा मंत्री को एक्सपोज कर रहा हूं। नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ, जहां पे बेसिकली फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी एक अलग अलग सब्जेक्ट हो जाते हैं और पढ़ाया जाता है, उसके लिए तो अभी Bihar टेट जो पास किया है वही फॉर्म फिलअप कर सकता है। वन टू एट के दौरान फिजिक्स केमिस्ट्री या बायोलॉजी अलग अलग सब्जेक्ट नहीं है, वो तो कंबाइंड साइंस सब्जेक्ट चलता है हर जगह, ठीक है। तो डोमिसाइल नीति हटाई और लॉजिक दिया शिक्षा मंत्री ने कि हमको ढंग के फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के शिक्षक Bihar से नहीं मिल रहे हैं, इसीलिए हमने पूरे देश से लोगों को कहा कि आप फॉर्म भर सकते हैं। अब बताइए सर कि वन टू फाइव क्लास के लिए बेसिक जो Bihar के लड़के पूरे भारत के बैंक के जॉब निकाल ले रहे हैं, रेलवे के जॉब निकाल रहे हैं, एसएससी के जॉब निकाल ले रहे हैं, उनको Bihar का शिक्षा मंत्री बोलता है कि ये लोग क्वालिटी शिक्षक नहीं है। अब अगर क्वालिटी शिक्षक Bihar नहीं दे पा रहा है तो दो लॉजिक है, या तो 40 साल में RJD और नीतीश कुमार की समाजवादी सरकार के शिक्षक ऐसे आए कि क्वालिटी स्टूडेंट उत्पन्न नहीं हुए, क्वालिटी स्टूडेंट उत्पन्न नहीं हुए तभी तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में लैक कर रहे हैं, या वो अभी सिर्फ ये लक्ष्य लेके चल रहे हैं कि उनको पीएम बनना है तो हम ये दिखाएंगे कि एक लाख अस्सी हजार हमने वैकेंसी निकाली पूरे भारत के लिए, लेकिन ये टेक्निकली झूठ है। अस्सी हजार जो है वन टू एट में लोग भर सकते हैं और उसी में बाहर के लोग भी भर सकते हैं, तो टेक्निकली वो अस्सी हजार ही सीटें हैं। अब बवाल इसी बात को लेकर के चालू है कि आपने हमें तीन महीने का मात्र समय दिया बीपीएससी तैयारी करने के लिए, फॉर्म भरवा दिया और एग्जाम से एक महीने पहले कह रहे हैं कि अब बाहर वाले भी आएंगे। तो उत्तर प्रदेश और झारखंड से टेट लेता है, सुपर टेट। अब Bihar के लड़कों का कहना है कि यूपी वाले पहले से ही सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो ये अनफेयर हो गया हमारे साथ, क्योंकि हमको मात्र तीन महीने सुपर टेट की तरह बीपीएससी का तैयारी करने का मौका मिल रहा है और यूपी के लड़के तो इतने सालों से, उनके लिए तो केक वॉक हो जाएगा। तो हमें तो आपने वो टैगलाइन चल रहा है कि एक आंखें फिल्म का गाना है, सभी लड़के उसी टैगलाइन के साथ आ, शिक्षा मंत्री को ट्वीट कर रहे हैं कि आ, अपनों पे, गैरों पे करम अपनों पे सितम, ए जाने वफा ये जुल्म न कर, ये वाला टैगलाइन के साथ आजकल आप देख रहे हो बहुत शिक्षा मंत्री। और टेक्निकली अब बात यह है कि इस मुद्दे को BJP भी उठा रही है, लोजपा भी उठा रही है। कल Upendra Kushwaha ने जबरदस्त ढंग से उठाया, बैकफुट पे नजर आ रही है सरकार। लेकिन सरकार की समस्या आपको पता है सर, प्रधानमंत्री बनना है नीतीश कुमार को, तो उसी दृष्टिकोण से ये है।
और अपनी शिक्षा उसे, इस जो जॉब उन्होंने निकाल रहे हैं वो भी उसे नेशनल लेवल पे ले जाना चाहते हैं कि सारे देश के लोगों को हम मौका दे रहे हैं।
लेकिन हाँ वो तो ठीक है, लेकिन लड़के बिहार के कह रहे हैं कि मतलब या तो लेबर बनाइएगा और शिक्षक बनने का भी मौका छीन लिया।
हम्म।
डोमिसाइल की नीति तो हर जगह चलती है, 80% 90% वाला स्लॉट तो कम से कम देते, जैसे झारखंड में 90% डोमिसाइल है तो वो भी तो कम से कम कुछ देते।
हम्म।
लेकिन खैर कोई बात नहीं। अब इसका जो एंगर का प्रभाव है, जो मैं कल गांधी मैदान में लड़कों से मिला हूं और कल पूरा बिहार इन्होंने बंद बुलाया है, ये जो क्रोध है ना कि नीतीश कुमार तो डूबेंगे डूबेंगे, साथ में RJD की सरकार भी और RJD के लिए भी ये खतरे की घंटी है, क्योंकि ये सिर्फ किसी यादव मुस्लिम कोयरी कुर्मी का मुद्दा नहीं है, स्टूडेंट हर क्लास से है और वो क्रोधित है। इसका घाटा जो है नीतीश कुमार को बहुत जबरदस्त होने वाला है।
तो अब कल के बंद को लेकर कुछ खास तैयारियां वैयारियां चल रही हैं, क्या लगता है आपको, कैसा बंद?
हाँ देखिए, बंद तो अच्छा खासा होगा, क्योंकि इस बंद को जो समर्थन है ये कोचिंग इंस्टीट्यूट के तरफ से। आपने अग्निवीर तो देखा है सर, और उसका प्रोटेस्ट भी बिहार में देखा था।
हाँ।
अब वैसा नहीं होगा।
और वैसे भी वैसे वैसे भी जो है इस समय जो है बिहार में तो खास तौर से जो जितने भी कोचिंग सेंटर हैं बहुत बड़े इन्फ्लुएंसर हैं, ये जिस तरह से चाहते हैं उस तरह से चीजें चलती हैं, बदलती हैं, वहां पे मैंने देखा है। लेकिन जो कल मुंगेर में जो लोकसभा क्षेत्र में जो इनकी सभा हुई अमित शाह की, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं, और ये क्या कार्यक्रम था, मुंगेर में क्यों चुना गया?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो हम्म
मेरे ख्याल में मुंगेर से तो ललन सिंह आते हैं, उनका इलाका है शायद, है ना?
जी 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 हम्म मुंगेर लोकसभा
तो क्या क्या कार्यक्रम के पीछे उद्देश्य क्या था?
देखिए, कोई ऐसा सेट उद्देश्य नहीं था, लेकिन Giriraj Singh का बयान सर चौंकाने वाला है कि हमको जब पार्टी ने, मैं खुद जब चुनाव नवादा से लड़ना चाहता था तो पार्टी ने कहा कि नहीं नहीं, उन्होंने कुछ ये कहा कि जब मैं आ, बेगूसराय से चुनाव लड़ना चाहता था तो पार्टी ने हमको नवादा भेज दिया, और जब नवादा से चुनाव लड़ना चाहते थे तो पार्टी ने हमको बेगूसराय भेज दिया।
हम्म।
अब बेगूसराय से चुनाव लड़ना चाहते हैं और पार्टी कहीं और भेज देगी तो चुनाव तो लड़ना ही पड़ेगा।
मंथन ये है कि भूमिहार बहुल एक और क्षेत्र है मुंगेर, क्योंकि बाढ़, बख्तियारपुर बख्तियारपुर सॉरी गलत बोल गया, बाढ़ और मोकामा ये सब उसी लोकसभा में आते हैं। तो BJP की समस्या है कि ठीक है हमको
मोकामा तो शायद झारखंड में चला गया या Bihar में है मोकामा?
नहीं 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 नहीं, मोकामा Bihar में सर, वहीं के विधायक है ना अनंत सिंह।
अच्छा।
अनंत सिंह के खिलाफ एक और बाहुबली की वाइफ ललन सिंह, वो BJP वाले ललन सिंह, उनको खड़ा किया था मोकामा विधानसभा में बाईपोल में, जिसमें अनंत सिंह की बड़ी मुश्किल से बीस हजार मात्र वोट से जीते, जिसने ये साइन किया कि BJP के साथ अनंत सिंह के होने के बावजूद बड़े न ज्यादा संख्या में भूमिहार जो है वो चिपके रहे। और ये एरिया मैं बता रहा हूं वो मुंगेर लोकसभा में ही आता है। और ये जो है ललन सिंह पे अमित शाह ने भी अटैक किया कि यहाँ पे जो बाहुबल का उपयोग करके वोटर्स को इन्फ्लुएंस किया जाता है, डराया जाता है, धमकाया जाता है, तो ये मत सोचिएगा कि आप अकेले हैं, आपके साथ मैं और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी हैं। एग्जैक्टली यही लाइन थी।
हम्म।
इसका मतलब यह कि वो ये कहना चाहते हैं डरो मत, तुम्हारे साथ सीधे अमित शाह खड़ा हुआ है तुम्हारे साथ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खड़े हुए हैं।
हम्म।
कई जो है बड़ा अब इंपॉर्टेंट लोकसभा हो गया है मुंगेर। मुंगेर में ललन सिंह को हरा के BJP Bihar में ये चाहती है बताना कि जदयू की हैसियत या नीतीश कुमार की ललन सिंह की हैसियत विदाउट BJP के सपोर्ट जीरो है, विदाउट फॉरवर्ड के सपोर्ट के, भूमिहार के सपोर्ट के भी जीरो है। तो बेगूसराय के लिए उनके पास है भूमिहार कैंडिडेट, नवादा के लिए भी है, लेकिन वो एक बाहुबली कैंडिडेट के आ, सर्च में है जो मुंगेर में ललन सिंह के सामने खड़ा हो, और उसी पे मंथन था। हालांकि अभी भी सोर्सेस जो है वो रिवील नहीं कर रहे हैं कई नाम, लेकिन फिर भी जो दो तीन नाम सत्ता के जिसको कहते हैं गलियारे में गूंज रहे हैं, एक तो ये है कि Giriraj Singh को अब वहां शिफ्ट करने की प्लानिंग है, और जो चिराग पासवान के साथ फाइव प्लस वन का फॉर्मूला फिट हो गया है, उसके बाद जो सूरज भान सिंह के भाई वाली सीट है वो BJP अपने कोटे से सूरज भान सिंह के भाई को दे देगी, कोई दिक्कत नहीं है, वो सीट वहीं की वहीं रह जाएगी, तो लोग उस पर भी कोई समस्या नहीं है। और बेगूसराय दूसरे भूमिहार को दिया जाएगा, यानी भूमिहार से इस बार तीन लोकसभा के BJP कैंडिडेट देना चाहती है, इसी वजह से Giriraj Singh की चर्चा है। लेकिन एक और नाम है अनफॉर्चुनेटली वो जदयू में कुछ दिन पहले तक मंत्री थे, धानुक समुदाय से आते हैं। नाम नहीं लूंगा क्योंकि नाम होने से आजकल ये बड़े कॉल फ्लो आए थे उसके बाद, लास्ट एपिसोड के बाद, कि सर आप नौ बदलाव में जो दो जदयू के लोगों के नाम ले लिए, हमारा ऐसे मत लीजिए नाम, क्योंकि हमको सफाई पार्टी को देनी पड़ गई उस एपिसोड के बाद कि हम अभी कहीं नहीं जा रहे हैं और हम मेक श्योर करना चाहते हैं कि एक बार BJP से टिकट मिल जाए तब हम खुद बता देंगे आपको, या हर्ष जी के चैनल पे हम इंफॉर्मेशन भिजवा देंगे आपके थ्रू, तब आप नाम पब्लिश कर दीजिएगा। लेकिन मैं ये हिंट दे देता हूं कि वो धानुक समुदाय से आते हैं। धानुक मतलब मंडल होते हैं बिहार में, और सेकंड पॉपुलेशन जो सबसे अधिक है भूमिहार के बाद वो मंडल है। तो BJP ये भी एक थॉट प्रोसेस हो सकती है BJP की कि मंडल समुदाय का वोट और भूमिहार काफी हद तक तो BJP के साथ इंटैक्ट रह ही जाएगा अगर हमने ठीक से कैंपेन करा लिया तो बड़े महारथियों के द्वारा। तो बड़ा इंटरेस्टिंग है।
लेकिन ये मुंगेर वाला कार्यक्रम जो है पूर्व पूर्व निर्धारित था या ये तेईस वाले कार्यक्रम के बाद अचानक ये कार्यक्रम रखा गया?
नहीं सर, ये तेईस वाले के बाद हुआ है सर।
अच्छा, और मैं तो चूंकि मैंने वो स्पीच देखी अमित शाह की, काफी दिनों के बाद पब्लिक मीटिंग में बोल रहे थे अमित शाह, तो उन्होंने पहले तो वो प्रणाम किया मुंगेर के लोगों को हाथ जोड़ के, और फिर लोगों को ये याद दिलाया कि भाई आप लोगों ने 2014 में सबसे ज्यादा सीटें दी, हमें 2019 में सबसे ज्यादा सीटें बिहार से मिली, तो हम उसी को अब रिपीट करना चाहते हैं। नीतीश, राहुल, लालू, इन सब पर तो खैर उन्होंने अटैक किया ही, और नीतीश मैंने देखा 370 को लेके काफी बोले यहाँ पे, 370 को हटाना चाहिए था या नहीं, सब लोगों से हामी भरवाई उसमें। तो मुझे लग रहा है कि कुछ मुंगेर से कुछ खास कुछ खास वजह से यहाँ पे कार्यक्रम रखा गया। अब ये तो आप ही बता सकते हैं कि इसका रीजन क्या रहा होगा।
नहीं नहीं सर, देखिए मुंगेर का एकमात्र खास रीजन जो स्ट्रेटेजिक अटैक है कि इस वक्त जदयू का जो कह सकते हैं ब्रेन, वो नीतीश कुमार नहीं, वो ललन सिंह है। तो ललन सिंह अपने मुंगेर में फोकस करते रह जाएं और बाकी BJP जो है बिहार के सीटों पे अच्छे से फोकस कर सके।
हम्म।
आपको याद होगा सर, ये रणनीति अखिलेश यादव के खिलाफ कुछ सुनी सुनी सी लग रही है कि अचानक हल्ला हुआ कि निरहुआ खड़े हो गए, आजमगढ़ हार रहे हैं, हार रहे हैं, हार रहे हैं, और उसके बाद पूरा आ, समाजवादी पार्टी का जो कुनबा था वो आजमगढ़ पे फोकस्ड हो गया कि अखिलेश यादव को जिताना है, जिताना है।
हम्म। हम्म।
और उसका परिणाम ये हुआ कि बाकी पूर्वांचल के जो सीटें थी जिसपे उनको उतना
हाँ, वो कैंपेन नहीं कर पाए ढंग से, सही बात है। हम्म।
वो कैंपेन नहीं हो पाया था। तो कुछ वही टेक्निक जो है यहाँ पे प्रयोग किया जा रहा है सर।
सही बात। और इसमें आज एक एक और भी खबर चल रही है कि जो कल अमित शाह ने स्पीच दी मुंगेर में, तो जेडीयू ने अपने सारे प्रवक्ताओं की ड्यूटी लगा दी कि क्या क्या अमित शाह ने बातें कही, उनका जवाब अलग अलग से तो बताया जाता है कि नीरज कुमार आठ नौ के करीब प्रवक्ता हैं, उन सब की बहुत।
एमएलसी एमएलसी नीरज नीरज कुमार, मैं बोलने ही वाला था, एमएलसी नीरज कुमार ने जबरदस्त हमला किया है।
हाँ।
लेकिन हमला करना अलग बात, और जो सूत्र कहते हैं कि अमित शाह से जदयू के चार पांच सांसद लगातार टच में हैं और वो टिकट चाहते हैं BJP से। भाई आप अपना घर संभालिए ना। आज नीतीश कुमार हालांकि घर संभालने पे आए हुए हैं, आज जब अभी हम शो रिकॉर्ड कर रहे हैं या जब तक आप LIVE करेंगे तो मीटिंग कर चुके होंगे, लेकिन एमएलसी और विधायक से, लेकिन पूर्व विधायक या जो सिटिंग सांसद है, सबसे ज्यादा खतरा वहां उत्पन्न हो रहा है, उनको कौन संभालेगा?
हम्म। अच्छा, जो तेईस तारीख वाली मीटिंग थी उसके बाद मैंने एक वीडियो बनाया था, यशवंत सिन्हा ने एक ट्वीट किया था नीतीश कुमार को लेकर, और वो बहुत चला वीडियो, और अभी मतलब अनस्टॉपेबल है, लगातार चल रहा है वो।
हाँ हाँ हाँ।
तो उसमें बात तो वैसे उन्होंने कोई नहीं कही नहीं, लेकिन यशवंत सिन्हा ने ये कहा था कि भाई देखिए, जो विपक्ष का आज फेस बनने की कोशिश कर रहे हैं नीतीश कुमार, इनकी इतने बड़े पलटू जो हैं, ये पलटू शब्द तो नहीं कहा उन्होंने, लेकिन उन्होंने कहा कि अपनी बातों से जिस तरह से मुकरते हैं, पहले लालू को गाली दे के BJP के साथ आ गए, अब BJP को सांप्रदायिक बता के फिर लालू के साथ आ गए, तो उन्होंने इस पर काफी हमला बोला था।
हम्म।
तो मेरे कुछ ये भी याद पड़ रहा है कि 2020 में यशवंत सिन्हा कोई पार्टी वार्टी बनाने की भी योजना बना रहे थे, है ना, चुनाव लड़ने की, के साथ मैं पार्टी बना के चुनाव लड़ूंगा यहाँ से। फिर उनका क्या हुआ, वो क्या कैसे पीछे हट गए थे फिर? नीतीश कुमार से पुराना राड़ा है इनका।
अब देखिए नीतीश कुमार की बाद में बात करेंगे, पहले इन्हीं का मैं बात कर लूं।
हम्म।
अब इस बयान के सर मैं दो मतलब निकालता हूं। पहली बात, क्या ये ममता बनर्जी के प्रति लॉयल्टी है? वहीं से सांसद है ना, बंगाल से, तो
हाँ सही बात। नहीं, सांसद नहीं है, कुछ नहीं है, इन्हें तो कुछ नहीं मिला, राष्ट्रपति का चुनाव लड़े थे बेचारे, सांसद तो सांसद तो ममता ने शत्रुघ्न सिन्हा को बना दिया, शत्रुघ्न सिन्हा आसनसोल से बन गए थे।
हाँ सॉरी, हाँ सांसद बनाया नहीं, राष्ट्रपति का हाँ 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 हाँ
तो ये तो इस समय कायदे से ये कहीं नहीं है, ना तीन में है ना तेरह, कहीं भी नहीं है ये।
ये कायदे टीएमसी सॉरी ज्वाइन इन्होंने किया था, लेकिन इनको दिया नहीं राज्यसभा।
राष्ट्रपति चुनाव के बाद इनकी स्थिति अब ऐसी हो गई है कि ना ये टीएमसी में है ना ये बाहर है, कहीं पर नहीं है ये, नो वेयर।
जी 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 कहीं पर नहीं है।
तो ये इनका एक दर्द ये भी था कि विपक्ष की बैठक बुलाई गई तो मुझे भी विपक्ष का नेता मानते हुए मुझे भी बुलाया जाना चाहिए।
हाँ मैं वही कहने वाला था कि इनका एक दर्द तो ये है, हालांकि अपनी महत्वाकांक्षा में ये अपने अच्छे भले बेटे का कैरियर झारखंड से बताइए बर्बाद कर दिया।
हाँ। तो बर्बाद कर दिया जयंत सिन्हा को इन्होंने।
ये जो है मेरे, मैं उनके बेटे के पर्सपेक्टिव से सोचता हूं तो कहते होंगे इतना तो बर्बाद वो जो अभी रिटायर पेंशन पे रील्स बना रहा है उसने नहीं किया होगा अपने बेटों को जितना <laughs> मुझे आपने बर्बाद किया है।
हम्म।
लेकिन ये देखिए कोशिश है कि राजनीति के केंद्र में कम से कम एक बयान के बहाने मैं आऊं, वापस लोग मुझे नोटिस करें, एटलीस्ट आपने वीडियो तो बना ही दिया उस टॉपिक पे। लेकिन मुझे याद है कि जब वो टीएमसी ज्वाइन कर रहे थे तो BJP या संघ की कोर आइडियोलॉजी के इतर जो उस वक्त उन्होंने बयानबाजी की थी, उसके लिए मैंने आज तक उनको माफ नहीं किया है।
जो आदमी अटल बिहारी वाजपेयी की टीम में इतना बड़ा पोर्टफोलियो संभाला हो, वो आदमी आरएसएस के लिए जिस प्रकार के शब्दों का उपयोग किया, मुझे लगता है कि ये सिर्फ एक अपॉर्चुनिस्ट पॉलिटिशियन की निशानी भर है और अब मैं उनको बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लेता हूं।
बिल्कुल। हाँ, नहीं सीरियसली तो उन्हें कोई नहीं लेता। यही तो वजह है कि उनकी वो जब फोन कर रहे थे नीतीश कुमार को, उन्होंने ये भी बात कही थी कि <laughs> मेरे फोन नहीं उठाते थे वो। और लेकिन एक बात इससे ये थोड़ी सी स्पष्ट जरूर हो गई कि जिस तरह से उन्होंने विरोध किया, तो अब मुझे लग रहा है कि अब नेक्स्ट जो विपक्ष की बैठक होगी, मुझे लगता नहीं उसमें ममता बनर्जी जाएंगी अब, पता नहीं क्यों, मुझे नहीं लग रहा।
अभी तो जब तक हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तीन चार घंटे पहले ये news आ चुकी है कि अब शिमला वाली मीटिंग फिलहाल पोस्टपोन्ड हो गई है।
हाँ, वो तो कल शाम ही आ गई थी। कल शाम जो है शरद पवार ने बता दिया था कि इसको कर्नाटक में शिफ्ट कर दिया है।
हाँ, तो हाँ, अब शिमला से ये कर्नाटक चले गए। अभी नौटंकी देख लीजिए, यूसीसी पे यू टर्न मार लिया आम आदमी पार्टी ने। एग्जैक्टली जो संभावित था वो दिख रहा है कि भाई इनके बस का नहीं है ऑर्डिनेंस रुकवाना, कोई बात नहीं ऑर्डिनेंस चला जाए हाथ से, लेकिन फिर भी हम अगर सपोर्ट कर देंगे, कुछ कर देंगे तो शायद जो इतनी सारी इंक्वायरी में दबी हुई है पार्टी, उससे कुछ
आम आदमी, आम आदमी पार्टी का तो आप नाम मत लो, उनके लिए तो इतनी, इत, उनके बारे में तो इतने पॉइंट्स मेरे पास कलेक्ट हमेशा रहते हैं। केजरीवाल को ठीक, केजरीवाल हकीकत में अब ये डर गए हैं कि मैं अंदर जाने वाला हूं।
<laughs>
अभी भी आज इंडियन एक्सप्रेस ने आधे पेज की खबर छापी है कि वो दिल्ली में रिशफल करने जा रहे हैं, सारे मंत्रियों के पोर्टफोलियो फिर से सेट हो रहे हैं।
हाँ।
आतिशी को वित्त मंत्रालय और कई मंत्रालय दे रहे हैं।
हम्म।
वो तैयारी कर रहे हैं अगर मैं अंदर चला गया तो फिर क्या होगा पार्टी का, वो इस तैयारी में लग गए हैं।
हम्म।
और जो ये यूसीसी वाले पे सपोर्ट कर रहे हैं ना, ये इनडायरेक्ट वे में ये कहने की एक कोशिश है अमित शाह को कि माई बाप मुझे बख्श दो, मुझे बाहर रहने दो, मैं कुछ नहीं करूंगा, ना इन विपक्ष वालों के साथ जाऊंगा। हकीकत बात तो ये है, इसे कोई खुलेआम कह नहीं सकता, मीडिया इस चीज को लिख नहीं सकता, लेकिन हकीकत बात ये है।
है, बिल्कुल यही हकीकत है। तो अब केजरीवाल अलग हो गया और मुझे लगता है कि ममता की का जो राह है वो भी अलग हो चुका है।
हम्म। हाँ।
तो नीतीश कुमार जिस सपने में, और आप ही के शो पे या फिर मैं आपसे ऑफलाइन बात कर रहा था तब हमने डिस्कशन किया था कि जो सबसे बड़ी नीतीश के ऊपर जिम्मेदारी दी गई थी कि तुम केसीआर को तो कम से कम लेके आओगे ना,
नहीं,
और नवीन पटनायक को, और ये दोनों उनसे काम नहीं हो पाया।
केसीआर भी उसी में लग गए हैं। केसीआर को जो है फडणवीस ने कह दिया कि आप यहाँ आओ, महाराष्ट्र में बहुत सारे नेता एनसीपी के और सब जाने के लिए तैयार बैठे हैं, कांग्रेस वाले यहाँ आ जाओ।
<laughs> हाँ, उन्होंने पूरी एक केसीआर ने पूरी एक मीटिंग कर ली वहां पे।
हाँ, मीटिंग कर ली बाकायदा, 600 वा-, वाहनों का काफिला लेके गए बड़े। और एक बात और आपको बता दूं कि अब मेरा जो मानना है, 23 जून की जो बैठक थी पटना की, वो विपक्ष की पहली और आखिरी बैठक थी।
हाँ, हाँ।
अब ये जो बैठक बेंगलोर में या कहीं भी जब होगी कर्नाटक में, ये यूपीए की बैठक है।
हाँ, मैं तो पहले भी यूपीए ही मान के बोल रहा था सर, ममता बनर्जी और केजरीवाल को हटा दे।
इसमें तो सारे वही हैं जो यूपीए में। नहीं, पिछले वाले में तो चलो अरविंद केजरीवाल और ममता वगैरह आ गए थे तो उसे यूपीए नहीं कह सकते थे। अब तो प्योरली यूपीए की होगी, जो जितने भी आएंगे ये सारे ऑलरेडी यूपीए में है। तो, तो यूपीए की बैठक है, कांग्रेस कमान अपने हाथ में ले ही रही है फिर से।
हम्म, तो बस वही है मीडिया।
तो नीतीश कुमार तो हाँ ढक्कन ही हो रहे हैं। आप चिराग पासवान का जिक्र बीच में रह गया, आप चिराग पासवान का कुछ बता रहे थे कि फाइव प्लस वन फार्मूला, और अब तो दिल्ली में चर्चा है कि चिराग पासवान अभी शपथ ग्रहण कर रहे हैं मानसून सत्र से पहले केंद्र में।
हाँ बस, हाँ तो अरे सर ये चर्चा दिल्ली में आज हो रही है, मैंने आप ही के चैनल पे हम दोनों ने डिस्कस किया था एक महीने, एक महीने पहले हम डिस्कस कर चुके हैं और इसी पोर्टफोलियो के लिए।
हाँ, हम डिस्कस कर चुके हम्म। दिल्ली में तो चर्चा इसलिए हुई है कि मोदी जी ने परसों मीटिंग की है अमित शाह और जेपी नड्डा के साथ, और रिशफल की प्लानिंग हुई, चार घंटे मीटिंग चली है।
हाँ हाँ बिल्कुल, वो मैंने उस पर शो किया है कि केरल के एक बहुत बड़े सुपरस्टार को भी मंत्रालय मिलने की पूरी पूरी संभावना है।
हाँ, गोपी को, गोपी को मंत्रालय दे रहे हैं। हाँ।
हाँ तो वहां पे भी फोकस्ड है वो सारा, ये ठीक बात है। लेकिन जो फाइव प्लस वन है वो कुछ इस प्रकार से कि BJP कह रही कि आपके पांच लोगों को हम टिकट देने को तैयार हैं, हम खुद ट्वेंटी एट पे आ जाएंगे, एक को राज्यसभा से हम एमपी बना देंगे। पिछली बार सिक्स प्लस वन था, तो I think जो है चिराग पासवान बार्गेन करने में कामयाब हो गया।
अच्छा।
और अ, अमित शाह जी को ये पता है कि इस वक्त पासवान वोटर, और ये फीडबैक शायद BJP, Bihar BJP के लीडर्स ने भी दिया होगा कि पूरे बिहार के जो पासवान वोटर हैं वो चाचा के साथ नहीं भतीजे के साथ है, वो पूरा का पूरा रामविलास से ट्रांसफर हुआ है चिराग पासवान की तरफ, तो आप वहां मत जाइए। जो जहाना, मैं मोहर एक और चीज लगा दूं, जो मैं कह रहा था ना कि अरुण कुमार को जहानाबाद लोकसभा से टिकट मिलने की बात हो रही है, उस पर मोहर लग गई है। उसमें फाइव प्लस वन में एक ये भी शर्त है कि जहानाबाद से अरुण कुमार है लोजपा के, लड़ेंगे BJP के सिंबल पे, लेकिन रहेंगे आप ही के,
हम्म।
तो उनका उनका भी ऑलमोस्ट कंफर्मेशन है। तो ये फॉर्मूले से, और जो लोग कह रहे हैं कि कल अमित शाह जी के इसमें वो क्यों नहीं आया, आ, मैं दर्शकों को व्हाट्स हाँ मैं दर्शकों को व्हाट्सएप तो नहीं दिखा सकता।
मुंगेर वाली सभा में क्यों नहीं गई? अच्छा अच्छा
दो दिन पहले मेरी व्यक्तिगत रूप से चिराग पासवान से बात हुई है, वो इंडिया में है ही नहीं, वो आउट ऑफ इंडिया गया।
अच्छा।
मेरी पर्सनली बात हुई है और इसी चीज को लेकर के जब अमित शाह आने वाले थे तो मैंने बोला कि एक इंटरव्यू सेशन रख लेते हैं, तो बोले अभी राइट now तो मैं इंडिया में नहीं हूं अभिषेक जी, लेकिन जैसे इंडिया में आऊंगा मैं आपके साथ इंटरव्यू सेशन कर लूंगा।
हम्म। तो यानी कि अब शपथ में कोई देरी है नहीं दिल्ली में।
ना दिल्ली में तो कैबिनेट रिसफल में बड़े बड़े मंत्रियों के नाम जो है वही तैर रहे हैं, सब लोग घड़ी गिन रहे हैं कि हमारी गई कि हमारी गई।
हाँ, कुछ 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 लोगों ने इस पे इस तरह से खबरें बनानी शुरू की हैं कि जो एक कामराज फार्मूला कभी कांग्रेस लाई थी कि नेहरू के समय में, तो कांग्रेस कामराज जो है बड़े नेता हुआ करते थे कांग्रेस के, तो उन्होंने कहा था कि पार्टी को मजबूत करना है तो हर आदमी को मंत्री नहीं बनाया जा सकता।
हाँ। हम्म। जी जी।
तो ये जो मंत्री बने हुए हैं सारे के सारे इतने सालों से, इन्हें तो भेजो फील्ड में।
हम्म। हम्म।
और जो फील्ड में इतने सालों से लोगों ने लोगों से काम किया और लोगों से सही मायनों में फीडबैक लेके आए हैं, उन्हें कायदे से मंत्री बनाओ।
हम्म।
तो कुछ इसी फार्मूले पे आपको याद होगा कि 2021 में भी रिशफल हुआ था, जब निशंक, हर्षवर्धन, रविशंकर प्रसाद सब हटे थे ये लोग, उस समय भी 12 हटे थे और 17 नए आए थे।
हम्म। हम्म। इस बार हिमाचल वाले की बारी है।
हाँ, तो अब हो, हो सकता है कि उसी, उसी, उसी लाइन पर ये चल रहे हो। लेकिन मैं चलते चलते एक सवाल और बड़ा पूछना चाहूंगा। इस एक, एक घटना हुई है सारण में और बड़ा बवाल उसे लेके हुआ है।
हम्म।
ये तो अब तो BJP की सरकार वहां नहीं है, फिर भी एक मुस्लिम मुसलमान को घेर के वहां लोगों ने भीड़ ने मार दिया, लिंचिंग हो गई। ये क्या घटना हुई?
मैं सर इस पे कड़ी निंदा ही कर सकता हूँ, और सरकार है राजद की तो राजद से सवाल पूछा जाए, लेकिन जो लिंचिंग हुई है जिस की बात हो रही है, कुछ लोग उसको पारिवारिक विवाद बोल रहे हैं,
हम्म। अच्छा।
कुछ लोग उसमें गौ वाला एंगल जोड़ रहे हैं, लेफ्ट इकोसिस्टम गौ वाला एंगल जोड़ रहा है। बिहार के लोगों से बात होती रही तो कह रहे कि ये तो पारिवारिक विवाद था।
हम्म।
हालांकि Bihar पुलिस ने भी इस पे ऑफिशियल स्टेटमेंट कुछ इसी प्रकार का दिया है कि हम उस पे अरेस्ट वगैरह कर चुके हैं।
हम्म।
तो अगर ये घटना उत्तर प्रदेश में होती तब तो बात थी, बात करने लायक, या असम में होती या BJP शासित राज्य में, चूंकि ये Bihar में है और Bihar तो सेकुलर देश है, स्टेट है, तो वहां इस मुद्दे पे शायद बात करने लायक है नहीं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इससे एक बात ये पता चलता है कि जो खान मार्केट गैंग है वो कितना बड़ा दोगला मीडिया है, जो इस पूरे सारण के केस पे सिर्फ इसीलिए नैरेटिव गौ वाला एंगल बना रहा है क्योंकि चलो वहां भी BJP को ब्लेम कर दे, जो सत्ता में नहीं है उसको भी ब्लेम कर दे।
हम्म।
तो सर जनता तो खैर देख ही रही
वो तो, वो तो हर जगह चलता ही है, खैर सब जगह यही कोशिश रहती।
जी।
तो चलिए देखते हैं क्या होता है। फिलहाल तो नजर इसी पे रहेगी कि अगली जो विपक्ष की बैठक होगी उसमें नीतीश कुमार जाएंगे तो खैर जरूर, लेकिन उससे पहले मुझे लग रहा है कि कहीं चिराग पासवान जो है वो मंत्री पद की शपथ केंद्र में ना ले लें। ये बड़ा डेवलपमेंट Bihar के मद्देनजर और
बड़ा नीतीश कुमार को और ललन सिंह को इस बात पे बड़ा दुख होगा सर, जब वो चिराग को मंत्री पद का शपथ लेते देखेंगे।
हाँ।
और जदयू का अभी कोई केंद्र में मंत्री नहीं है, अलायंस थे। हालांकि नीतीश आप गलती कर चुके हैं और BJP एक्सेप्ट भी नहीं कर रही है, तो वो चैप्टर क्लोज हो गया है। लेकिन जदयू के कई लोगों को लगता है कि जो ये ब्लंडर किया है नीतीश कुमार ने राजद के साथ जाकर के उस पे। लेकिन अगली बार हम चर्चा ये करेंगे, ऐसा हो सकता है सर तीन दिन बात करनी पड़ जाए, क्योंकि Bihar में बैक टू बैक जो ये दो तीन दिन जो है वो बड़े क्रूशियल हैं स्टूडेंट प्रोटेस्ट को लेकर के, और Bihar में आग लगने
हाँ, इस पे चर्चा करेंगे हम, जो भी कुछ घटना होगी एक दो दिन के बाद इस पे चर्चा बिल्कुल करेंगे। तो मैं चाहूंगा कि आप छात्रों से बात करके और इसका फीडबैक लाएं, और मैं चाहता हूं कि इसके दूसरे हिस्से में बाकी लोगों को भी पता लगे कि क्या वहां पर गड़बड़ियां चल रही हैं और किस तरीके से चीजें सामने आ रही हैं।
हाँ, Bihar लगने के बिल्कुल जी,
चलिए, हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय श्री राम।
धन्यवाद सर, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।